सेफ अली खान के लाडले बेटे इब्राहीम अली खान और शिता तिवारी की बेटी पलक तिवारी से डेटिंग की खपरें सुर्खियों में बने हुए हैं दोनों को अक्सर एक साथ स्पॉट किया जाता है खाल ही में एक बार फिर दोनों एक पार्टी में ट्विन करते हुए कपड़े पहने हुए नजर आते हैं इसके बाद से किया है कायास लगाया जा रहे हैं कि इबराहीम अली खान और पलक तिवारी एक दूसरे को लंबे समय से डेट करें हैं जनवरी 2022 ने पलक तिवारी को इबराहीम को एक साथ रेस्टोरेंट के बाहर देखा गया उस वक्त मीडिया को देखकर अक्टरस ने अपना मूँ चुपा लिया था जिसके बाद से ही उनकी डेटिंग की खबरें शुरू हो गए थी जब पलक ने एक इंटर्व्यू में चेहरा चुपाने का कारण पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वह अपनी मा शुता तिवारी को बिना बताए घर से बहा निकली थी उनकी माई ये फोटो देखना ले इसलिए उन्होंने अपना चेहरा चुपाया था इबराहीम अली खान और पलक को हाल ही में करण मेता की बर्डे पार्टी में भी एक साथ दिखा गया था इस दोरान इबराहीम अली खान ब्लैक शर्ट और ब्लू जीन्स में पहने हुए थे तो वहीं पलक भी ब्लैक वन पीस ट्रेस में नजर आ रही थी लेकिन दोनों ने पैपराजी के सामने एक साथ पोज नहीं दिये पलक दिवारी और इबराहीम अली खान को एक बर मुंबई के एक कॉंसर्ट में साथ दिखा गया था फोटोस में यह भी नजर आया था कि पलक और इबराहीम ने ट्विनिंग की भी की हुई है दोनों ही ब्लैक आउट्टिट में कॉंसर्ट में नजर आये दोनों ही एक साथ पार्टी में पहुँचने की वीडियो सामने आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर यह खबरे वाइल हुई है कि इबराहीम अली और पलक दोनों डेटिंग कर रहे हैं इसके बाद से फैंस ने उनकी फोटो और वीडियो पर कमेंट करना शुरू कर दिया है एक यूजर ने कमेंट करके लिखा वह क्या जोड़ी है वहीं एक दूसरे यूजर ने कमेंट करके लिखा दोनों साथ में बहुत अच्छे लगते हैं बिल्कुल परफेक्ट कपल हैं आपको बता दे कि पलक दिवारी और इबराहीम ने अभी तक अपने रिष्टियों के लिए कर कोई मीडिया पर सामने बात नहीं किये आपको यह एक साथ कैसे लगते हैं